जो निया हमारा पेपर पेटरन इस साल के लिए सिंद बोर्ड ने अनौंस किया है कराची बोर्ड ने वो क्या कहा है कि हर पेपर में 50% MCQs होंगे 30% short questions होंगे और 20% long तो जो हमारे पेपर का पेटरन था वो पहले भी यही था कि MCQs का एक section होता था एक short questions का होता देख तो पेपर होगा इसी तर आभी तक model paper आई नहीं है यकीनन ऐसी होगा कि section A में MCQs होंगे अब physics theory है 85 marks की 85 marks को 50% से multiply करें यानि 50 upon 100 तो वो क्या हो जागा 0.5 तो 85 multiply पर 0.5 क्या बन रहा है 42.5 अगर 30% के लिए 30 upon 100 यानि 8.3 से multiply करें तो 25.5 और 20% 0.2 से multiply करें तो 17 marks का हो गया आइसी है तो MCQ normally एक number का होता है अब यह 42.5 तो नहीं होगा यह तो 42 हो जाएगा यह तो 43 हो जाएगा इसको 42 करेंगे तो मेरे खाल में इसको 26 कर देंगे और इसको 43 करेंगे तो 25 करेंगे सही है और 25 पी कैसे करेंगे क्योंकि यहां 4-4 नमबर का सवाल आता था पहले ने तो अगर 6 सवाल करेंगे तो 46 कितने हो जाएगे 24 हो सकता है समसे एक number मिया डाले 6-6 number के 3 long question कितने number के आते थे पहले 7 number के तो 7,1,7,7,7,2,0,14,7,3,0,21 यह भी गिंदी में पूरा नहीं आ रहा हो सकता है मेरा एक guess है अंदाजा है कि वो ऐसा करेंगे इसको 18 number के बना दें सही है 3 long questions देंगे चार दे देंगे उनमेंसे 3 करने को बोल दें एक 6 का हो जाए ना बाई अगर 3 है और 6 number के आगे तो 18 number बन गए इसमें आपको वही 6 सवाल देंगे इसमें भी और 4 एक यह questions है यह marks है ठीक है इसमें आप हो गए कि 6 सवाल कर और एक 4 number का है तो 24 हो गए तो 24 प्लस 18 किलना हो जाएगा 42 और इसको कर देंगे 43 का तो इस तरह शायद बन जाए इस तरह शायद यह मेरा अंदाजा है देखो अब होता क्या है जो बोर्ड का मॉडल पेपर आगा तो यह तो यह तो 42 43 होगा इन में थोड़ा बहुत ले दे होगी ताकि marks क्या हो जाए पूरे हो जाए ठीक है तो इस हिसाब से mcqs important होगा है पहले भी हमने कहा था अब आपको chapter के mcqs के notes मिलेंगे वो आप फोड़ घर जाके करेंगे फिर हम आपको वो solve कराएंगे उसके बाद उसके mcqs का test होगा वो test भी आपको solve कराए जाएगा बेदर है mcqs के notes और mcqs का test हर chapter का steple कर ले ताकि एक साथ रहे हैं और एक file बना ले है जिस तरह अगर box file समझते हैं एक मोटी काली file मिलती है उसमें separator भी लगते हैं तो physics के सारे notes एक जगा mcqs के chemistry के अलग बायो के तक एक साथ रहे हैं आपके आगे पीछे नहों घर जाएगे फेक दो पर ढूंड़ ते रहो कहां गये सही है उमीद है जो mcqs आपको कराएंगे इंशाल्ला वही किसे मिलते जुलते आएंगे ज्यादा आगे पीछे में फिर कहूंँ आगे भी से note mcq लेने की चक्कर में नहीं पढ़ना जो हम करवाने हैं वही करना ये तो हम सौथ साथ करी रहे हैं section b में numericals आते ज्यादा पहले भी बताया था numerical हम छोड़ नहीं रहे कोई भी सारे क question थोड़े से और भी है बठारा नंबर 85 में से 18 नंबर अब बहुत कम लग रहे हैं लेकिन बाहराल वह भी हम साथ साथ कर रहे हैं ठीक है next lecture में इंशालला हम chapter 7 स्टार्ट करेंगे उसमें dot product का जिकर आएगा dot product हमने पढ़ा था detail में नहीं definition ही ना detail में cross पढ़ा था तो definition ही dot product जितना में ने पढ़ाया था वो पढ़के आना वनना video lecture सुन लेना है वह सही है छोड़ा था chapter है topic उसके भी उन्होंने डियूस करेंगे